अभी हाल ही में Nupur Sharma जो BJP की स्पोक पर्सन हुआ करती थी, अभी उनको सस्पेंड कर दिया गया है, जिन्होंने टीवी डिबेट के ऊपर इस्लाम या फिर कहूं कि prophet muhammed के ऊपर उन्होंने एक उनकी शादी को लेकर, जो 9 साल की एक बच्ची उनके साथ उनकी शादी हुई थी, उस चीज को लेकर उन्होंने एक टिप्पणी कर दी थी, विवादित टिप्पणी कर दी थी, जिसके चलते पूरे मुस्लिम वर्ल्ड ने एक तरीके से अपनी नाराजगी जताई। भारतीय एम्बेसडर को वहां पर बुलाया गया, तलब किया गया और कहा गया कि हम अपना प्रोटेस्ट या फिर कहें कि हम आपत्ति जताते हैं, भारत को माफी मांगनी चाहिए पब्लिक प्लेटफॉर्म पर आकर सबके सामने। तो ये एक तरीके से अपना प्रोटेस्ट जताने को हो गया। अब तो कुछ उस चीज के बाद तो कुछ लोग ऐसे निकल कर आ रहे हैं। अभी हाल ही में अफगानिस्तान के तालिबान ने या फिर कहें कि Al Qaeda ने एक धमकी दी है, एक लेटर उन्होंने जारी किया है जिसके अंदर बोला गया है कि हम भारत के अंदर 4 जगह पे बम विस्फोट करेंगे। अब देखिए, अब इस तरीके के एक्सट्रीमिज्म हमें देखने को मिल रहा है, ऐसे झेलने को मिल रहा है। अब यहां पर ये लोग बोलते हैं, देखिए ओआईसी के अंदर अगर आप देखें ना, इमरान खान, ये जो पाकिस्तान के जो प्राइम मिनिस्टर हुआ करते थे, ये बैठकर ओआईसी के अंदर बात क्या किया करते थे कि लोगों के अंदर ये Islamophobia क्यों है। भाई साहब इनकी वजह से Islamophobia है, जिस तरीके के बयानबाजी ये कर रहे हैं। अफगानिस्तान के अंदर जो तालिबान है, जो एक तरीके से आतंकी संगठन है, जो आतंक के तौर पर सत्ता में आए थे, कुछ टाइम पहले ये अमेरिका के अंदर टोकरा लेकर घूम रहे थे कि भैया पैसे दे दो हमको क्योंकि हमें हमारा देश चलाना है। फिर ये भारत से अनाज मांगने पे आए थे कि भैया हमें खाने के लिए दाने नहीं है हमारे देश के अंदर, कृपया करके हमें खाना दे दीजिए। अनाज लेकर भारत ने अनाज देकर कि भैया लो, तुम्हें भूखा तो नहीं मरने देंगे, तो अनाज के कुछ ट्रक हमने भेजे थे, मतलब भारत सरकार ने भेजे थे तालिबान को, पाकिस्तान से होते हुए आए थे। ये काफी ज्यादा विवाद भी चला था वहां पर, क्योंकि पाकिस्तान अपने अंदर से होने नहीं दिया जा रहा था, क्योंकि पाकिस्तान तो खुद भूखा बैठा है, कहीं वो बीच में ट्रक ना उठा ले, उनके पास तो पैसे ही नहीं है वैसे भी। और आज उस देश में से जो Al Qaeda है वो निकलकर बोल रहा है कि भैया हम विस्फोट करेंगे। अब देखिए, इन जो मुस्लिम वर्ल्ड है जिन्होंने भी ये आपत्ति जताई, इनका दोगलापन मैं आप लोगों को बताता हूं। चीन के अंदर जिंगजियांग प्रांत है, वहां पर उइगर मुस्लिम रहते हैं, 1.25 करोड़ के आसपास जो है वो उनकी पॉपुलेशन है। अब यहां पर उइगर मुस्लिम जो मुसलमान है, ध्यान से समझना, इस्लाम फेथ के अंदर वो यकीन रखते हैं। उइगर मुसलमानों को अपनी दाढ़ी रखने पर भी भाई साहब उनको पकड़कर उनकी दाढ़ी काट दी जाती है, पूरा मुस्लिम वर्ल्ड वहां पर चुप रहता है। उइगर मुसलमान जो है वहां पर अपनी जो मस्जिद बनाते हैं, मस्जिद को तोड़कर वहां पर एक पब्लिक प्लेस बना दिया जाता है, पूरा मुस्लिम वर्ल्ड चुप रहता है। जो उइगर मुसलमान हैं उनके घरों में कैमरे लगा दिए जाते हैं, पूरा मुसलमान जो है, जो इस्लामिक जो वर्ल्ड है वो भाई साहब चुप रहता है। ये अरब कंट्रीज की बात कर रहा हूं जिन्होंने अपनी आपत्ति जताई है एक महिला के द्वारा विवादित टिप्पणी देने के ऊपर, जैसे वो लगे हुए हैं। भारत दुनिया का सबसे बड़ा डेमोक्रेटिक देश है, वहां पर जो ये एक तरीके से सेकंड मोस्ट पॉपुलेटेड कंट्री है, वहां पर ये लोग अरब देश ऐसे चेक एंड बैलेंस रख के बैठे हैं कि भैया इनकी वजह से हम आजादी मिली थी और यही देश चला रहे हैं हमारा। तो इवन चीन के अंदर तो हालात ऐसे हैं कि इनके उइगर मुसलमान किसी भी दूसरी मुस्लिम कंट्री के अंदर शरण मांगने भी जाते हैं तो भैया ये वापस लौटा देते हैं। जैसे मिस्र के अंदर 200 उइगर मुसलमान थे तो चीन ने कहा कि ये जो है हमारे देश के खिलाफ षड्यंत्र कर रहे हैं, रातों ही रात उनको चक लिया गया था और उन 200 में से तो 40 उइगर मुसलमानों का क्या हुआ किसी को कुछ नहीं पता। और ये पूरा मुस्लिम वर्ल्ड वहां पर चुप्पी साधे बैठा रहता है, डिटेंशन कैंप के अंदर उनको डाला रखा है, मतलब कि एक तरीके से जेल में उनको डाल के रख रखा है, फिर भी ये पूरा मुस्लिम वर्ल्ड वहां पर चुप रहता है, तब इनकी चूं तक नहीं निकलती। प्रिंस बिन सलमान जो है वो चीन की यात्रा पर गए, वहां पर उन्होंने डिटेंशन कैंप भी देखे जहां पर उइगर मुसलमानों को डाल रखा था। तब इन्होंने कहा कि अरे सजा, तुमने गलती की है तो तुम्हें सजा तो मिलेगी, लेकिन इनको अगर भारत में बुलाया जाए तो कश्मीर को देखकर ये ह्यूमन राइट्स की बात करेंगे। यहां पर यह होता है दोगलापन इनका, जो यहां पर ये एक तरीके से पूरे इस्लाम या फिर कहेंगे पूरे मुसलमान को इन्होंने कह रखा है ना कि हम उनकी रक्षा करेंगे, ओआईसी बना रखी है, पूरी रक्षा हम करेंगे। तो यहां पर ये दोगलेपन की निशानी ही तो है कि यहां भारत में एक तरीके से पूरा चेक एंड बैलेंस रख रखा है कि इन्हीं की वजह से भारत देश चल रहा है, हम तो बस इन्हीं के लिए मतलब काम कर रहे हैं। और फिर भारत को आतंकी संगठन खुलेआम धमकी दे रहे हैं और फिर ये कहते हैं कि भाई ये जो Islamophobia है वो क्यों है, लोगों के अंदर इस्लाम के प्रति नफरत क्यों है, या फिर लोगों के इस्लाम को इतना लेकर डर क्यों है। तो ये सिर्फ फिर ये बात करेंगे भाई क्योंकि वो तुम्हारे ही अंदर इन जैसे लोग एक्सट्रीमिस्ट, इतने घटिया, इतनी कट्टरपंथी मतलब विचारधारा रखने वाले लोग बैठे हैं। भाई आपत्ति दर्ज कराओ, मतलब ठीक है तुमको अपनी रिलीजन, अगर तुम्हें लगता है कि हाँ रिलीजन भावनाएं जो है वो आहत हुई हैं, हमें आपत्ति दर्ज कराने का, जैसे मुस्लिम वर्ल्ड की जो अरब कंट्रीज है उन्होंने किया, और जैसे ही उन्होंने अपनी आपत्ति जताई BJP ने अपना तुरंत एक्शन लिया और एक्शन लेने के मतलब कि जो नवीन जिंदल है उनको निकाल दिया पार्टी से और जो सस्पेंड कर दिया जो Nupur Sharma है उनको। अब मुस्लिम वर्ल्ड इतना या फिर जो अरब कंट्रीज है वो भारत के लिए इतनी ज्यादा इंपॉर्टेंट कि ऑलरेडी मैं इसके ऊपर एक वीडियो बना चुका हूं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मिलेगा तो जाकर आप वो देख भी सकते हैं, क्योंकि हमारे जो ट्रेड है, ऑयल एंड गैस है, रेमिटेंसेस है, या फिर हमारे देश की बहुत ज्यादा जनसंख्या वहां पर रहती है, तो और एक भाईचारा हमारा इन देशों के साथ है वो बहुत मायने रखता है और इसके लिए भारत ने तुरंत एक्शन भी लिया है। लेकिन जो ये एक्सट्रीमिज्म जो हमारे देश की तरफ आ रहा है, जैसे ये बम फोड़ने की धमकियां हमको दी जा रही हैं, सुसाइड बॉम्बर का कहकर कि बच्चे, महिलाओं और पुरुषों को लेकर हम सुसाइड बॉम्बर बनाएंगे, यहां पर हम बम फोड़ेंगे, और ये जो मुस्लिम वर्ल्ड जितने भी तरीके से भारत के ऊपर लग रहे हैं, इनकी आवाज तब नहीं निकलती है जब पाकिस्तान के अंदर हिंदू मंदिर तोड़े जाते हैं, प्रतिमाओं को ठेस पहुंचाई जाती है। अभी हाल ही के अंदर बांग्लादेश में इस्कॉन मंदिर को तोड़ा गया, प्रतिमाओं को ठेस पहुंचाई गई, वहां पर इनसे एक शब्द नहीं निकलता है। फिर ये ढूंढने पर आते हैं कि जितने भी आतंकी होते हैं वहां पर ये मुसलमान ही क्यों होता है, क्योंकि रीजन है इतना ज्यादा एक्सट्रीमिज्म फैल रहा है तो इनको कंट्रोल करना वहां पे चाहिए। अगर मैं सच्ची गारंटी कहता हूं, Nupur Sharma के द्वारा ये जो भी बयानबाजी दी गई होती, ये किसी इस्लामिक कंट्री के अंदर। फॉर एग्जाम्पल अगर ये पाकिस्तान में दी गई होती तो अब तक तो इनको कब का फांसी पर लटका दिया होता। ये तो भारत है जहां पर ये सब चीजें बैलेंस करके रखी गई हैं। और जितना टाइम मैं देख रहा हूं, जैसी चीजें सामने आ रही हैं, जैसे ये पीस की बात की जा रही है कि इस्लाम जिसके अंदर पीस की बात हो रही है, और एक तरफ जहां पर एक खुलेआम एक पुतला बनाकर ऐसे टांग दिया जाता है, लोगों के दिमाग में बैठे कि कितना खौफनाक होती है चीजें बोलना। भाई एक होता है, ठीक है, हमें आपत्ति है और मैं मानता हूं कि किसी भी धर्म को आहत नहीं होना चाहिए, मतलब पहुंचाना नहीं चाहिए, किसी के द्वारा कोई ऐसी टिप्पणी नहीं करनी चाहिए कि वहां पर किसी भी धर्म को आहत होए। और यहां जब आहत हुए हैं तो डेफिनेटली उनको अपनी आवाज उठाने का हक है। वो बोले कि भाई हमें इससे बुरा लगा है, हमारे फेथ को इससे हम इतना नहीं सह सकते और ये चीजें नहीं करनी चाहिए। डेफिनेटली ये बात बोली जानी चाहिए। और इसका मतलब ये थोड़ा होता है कि भाई वहां पर एक महिला को रेप करने की धमकियां दी जाए, उसके परिवार को मारने की धमकियां दी जाए। सरेआम ये सब चीजें हो रही हैं, ट्विटर पर ट्रेंडिंग चल रही हैं ये चीजें कि भैया हम मार देंगे, इनका रेप कर देंगे, सारी चीजें लगातार ऐसी कंटिन्यूटी में मैं देखता आ रहा हूं ट्विटर पर, ये सब चीजें हो रही हैं। और इन सब चीजों से एक जो चीज हमें सीखने को मिलती है वो ये कि अपने देश को इतना स्ट्रोंग बनाओ कि जैसे चीन ने बना रखा है, किसी मुस्लिम वर्ल्ड की चूं तक नहीं निकली है, जो वो अपने वहां पर रह रहे उइगर मुसलमानों के साथ जो बिहेव कर रहे हैं, उनको कन्वर्ट करना, उनको मारना, उनको डिटेंशन कैंप में डालना, दाढ़ी कटवाना, मस्जिद तोड़वाना, तो किसी के भी इवन जो पाकिस्तान जो फुदकता रहता है ना कश्मीर में, हाय हाय करता रहता है कि मुसलमानों के साथ ये हो रहा है, ये वो हो रहा है, इनकी चूं तक नहीं निकलती है उइगर, तो वहां पर जाकर ये सब बोलते हैं कि भैया तुमने गलती की है तो तुम्हें सजा मिलेगी, चीन के लिए तो ये बात बोलते हैं। तो इन सब चीजों से हमें ये सीख मिलती है कि अपने देश को इतना स्ट्रांग बनाओ कि जितने भी वर्ल्ड हैं, जो मुस्लिम वर्ल्ड हैं, तो भाई साहब ये बोलने से पहले सोचें, अपनी पावर गेम है, पूरा एक टोटली पावर गेम है, अपने देश को सक्षम बनाओ हर एक क्षेत्र के अंदर, चाहे वो आप इनोवेशन की बात कर लो, जॉब की बात कर लो, या फिर आर्थिक वे में बात कर लो, हर एक चीज के अंदर अपने देश को इतना आगे लेके जाओ कि जो जितने भी कंट्री हैं आज हमारे देश के खिलाफ बोल रहे हैं, इनको बोलने से पहले सोचना पड़े कि भैया हम बोल सकते हैं कि नहीं बोल सकते हैं। यार बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। आपके क्या विचार हैं इस चीज को लेकर, कमेंट सेक्शन ओपन है, वहां पर अपने विचार लिख देना। तो बस thank you for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।